मुश्किल में फसे उसामा तो आई तेज तेज़श्वी की याद एक वक्त था जब तेज तेज़श्वी के खिलाब सोसल मिडिया पर उसामा और सहाबुदीन के समर्थक मुहीम चला रहे थे लेकिन सहाबुदीन के उपर एक बार फिर से मुसीबत आई है और अब उसामा के समर्थक सोसल मिडिया पर तेज़श्वी यादो को उसामा के समर्थन में खड़ा होने के लिए मुहीम चला रहे हैं आपको बता दे कि एक वक्त था कि लालू परसाद यादो आरजेडी सुप्रीमो और पुर्वसांसद डॉक्टर मुहमद सहाबुदीन के रिष्टे किस प्रकार मजबूत थे सहाबुदीन के मर्जी के बगर सीवान के इलाके में लालू परसाद यादो कोई भी राजितिक फैसला तक नहीं लेते थे कहा जाता था कि लालू परसाद यादो और सहाबुदीन के रिष्टे इतने मजबूत थे कि इन दोनों के रिष्टों के बीच कोई तीसरा नहीं धमक पाता था साबुदीन जब चाहे राजस सुप्रीमों लालू परसाद यादों से बात कर सकते थे उनसे मिल सकते थे यहीं नहीं उन इलाकों में जहां सहाबुदीन का परभाव हुआ करता था उस तरफ राजस सुप अरोप रहा है कि सहाबुदीन के अंतिम वक्त में लालुयाद और उनके परिवार के लोगों ने पुराने रिस्ते नहीं निभा सके बात के दिनों में तेज परतापयादों और तेजश्वी यादों उसामा साहब से मिलते रहें उनकी साधी में भी सामिल हुए और तब जाकर इस तेज समान हो पाए साहबुदीन के बेटे उसामा साहब के उपर पहली तफे कोई केस दर्ज हुआ है MLC उमिद्वार रईस खान के उपर 41 से हमले के मामले में साहब के करीबियों के उपर एफायार दर्ज की गई है ऐसे में उसामा साहब के बुसकी लिए बढ़ती निजरा रही है इस बेट साहब और साहबुदीन के समर्थकों की तेजश्वी और तेजपरताब की याद आ रही है सोसल मीडिया पर साहबुदीन के मौत के बाद तेजश्वी और तेजपरताब के उपर जम कर भडास निकालने वाले उसामा के समर्थक अब सोसल मीडिया पर तेजश्वी और तेजप्रताब के साथ ओसामा की तसवीरे साझा कर रहे हैं सोसल मीडिया पर भी Stand with Osama Hashtag के साथ सपोर्ट दिखाने की कोसीज की जा रही है उसामा साहब के उपर F.I.R. दर्ज होने के बाद अब सोसल मीडिया पर उन्हें समर्थन दिया जा रहा है उसामा और साबुदीन के समर्थन में लिखा जा रहा है जान बूझ कर उसामा को निसानाब बनाया जा रहा है उसामा के उपर दर्द की गई F.I.R. एक बड़ी साजीज का नमूना है इस मामले में तेजस्वी और तेजपरताब से हस्त छेप करने की मांग भी सोसल मीडिया के जरिये उसामा के समर्थन कर रहे हैं हालाकि कुछ तस्बीर उसामा और पपू यादो की भी साजा की जा रही है पपू यादो से भी इस मामले में दखल देने की अपील उसामा के समर्थक कर रहे है आपको बता दे कि बिहार विधान परिशत के निकाए कोटे के 24 सीटों पर चुना हुआ सीवान में भी MLC के उमिद्वारों के लिए जो चुनाओ पर क्रिया चल रही थी चुनाओ संपन होने के बाद देर रात सीवान से निर्दलिये परतियासी रईस खान के काफले पर उनके गाउं जाते वक्त पहले से घात लगाया अपराधियों ने एकके 47 राइफल से अंदाधून फारिंग कर दिती जिसमें MLC उमिद्वार रईस खान के करीवियों को गोली लगी हलाकि इस हमले में रईस खान तो बच गये लेकिन जब वह अस्पताल पहुंचे उनके समर्थन में जेडियू के पुर्व विधायक स्याम बहादूर सिंग पहुंचे तो उन्होंने सीधे तोर पर चेताओनी देते हुए कहा कि एक एक से बदला लेंगे पुलिस पहुंची उसके बाद मामले में तप्तीश सुरू हुए रईस खान ने जो एफ यार दर्ज कराई है उसमें सहाबुदीन के बेटे ओसामा सहाब सईथ आठ लोगों क के बाद उसामा सहाब की मुश्किले बढ़ गई है और इसी मुश्किले को देखते हुए इनके समर्थकों ने सोचल मेडिया पर उसामा के समर्थन में खड़ा होने के लिए तेजस्वी और तेजप्रताब से साथ आने की अपील की है इस कोविट पेंडेमिक में सब ये शहर छोड़कर अपने शहर अपने घर चले गए हम लोगों का अपना शहर तो है लेकिन वहां अपना घर नहीं अगर सिच्वेशन और खराब होता चला गया तो हम जाएंगे कहां अरे ये प्रॉब्लम तो हर शहर में लेकिन हां अपने अपने शहर में अपना घर तो होना ही चाहिए होना चाहिए तो कहां है अपना घर ये है ना इह होंस पैनोरोमा पूर्णिया में अपने शहर में अपना पूर्णिया में पैनोरोमा ग्रूप लेकर आये हैं इहोंस पैनोरोमा बड़ा घर आलिशान जिंदगी और सुधाओ के संग एहोम्स पैनरोमा लग्जूरियस लाइस्टाइल रीदिफाइन